Hi everyone, today we are discussing about the recruitment of National Health Mission. तो देखिए, राष्ट्रीय आरोग्य अभियानाअंतर्गत महाराष्ट्र राज्यात मेगा भरती आई हुई है, तो आप ज़रूर अप्लाई कर सकते हो जिन्होंने भी मेडिकल किया हुआ है या फिर नर्सिंग किया हुआ है उन लोगों के लिए। तो फर्स्ट हम देखने वाले हैं Thane, Thane में नेशनल हेल्थ मिशन में जो भी Recruitment है वो हम देखने वाले हैं। देखिए इसमें मैं अभी जो आपको बता देती हूँ वो सभी स्टेट के लिए या फिर सभी पोस्ट के लिए सेम ही रहेगा। जो भी मैं अभी इन्फॉर्मेशन बता दूँगी या फिर रूल्स एंड रेगुलेशन या फिर पेमेंट होगा जो भी, तो सिर्फ मैं यहाँ पे शॉर्टकट में बता दूँगी क्योंकि यहाँ पे फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, क्योंकि पाँच छः स्टेट में सॉरी पाँच छः डिस्ट्रिक्ट में यहाँ पे Recruitment निकली हुई है। तो आप प्लीज़ जल्दी से जल्दी बता दूँगी और आप चेक करते रहिएगा, ठीक है। तो देखिए ये Thane में है Recruitment, तो यहाँ पे टोटल 3517 वैकेंसीज है। नेम ऑफ the post यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे टोटल 12 पोस्ट है एंड अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग वैकेंसी है। आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कि फिजिशियन, एमबीबीएस वालों के लिए। और जो भी आपका पेमेंट होगा वो होगा 17,000 से लेके 75,000 प्लस इतना तक होगा। और अगर कोई रिटायर्ड पीपल अप्लाई करना चाहते हैं तो उन्होंने सिर्फ आ, क्या करना है कि आपके ऑल the documents, आपके मार्कशीट और आपका मेन एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट वो देना है आपको। एंड ऑल द detail's आपको भेज देनी है कि ब्लैंक पेपर पे, और यहाँ पे एक ईमेल आईडी दिया हुआ होगा, उस ईमेल आईडी पे आपको भेज देना है, ठीक है। तो ये रही उनकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। एंड यहाँ पे आपके रूल्स, और अगर कोई न्यू पीपल है तो मतलब अभी जो कोई एक्सपीरियंस या फिर वर्किंग पीपल है उन लोगों को क्या करना है कि आपके सारे डॉक्यूमेंट्स पीडीएफ में पीडीएफ करके उस उनको आपके मेल पे भेज देना है, उनके मेल पे। और उसके साथ आपको सारे आपके proof, age proof, education details, experience details, उतना उतना सब कुछ आपको पीडीएफ में डाल के, और जो मैं अभी एप्लीकेशन दूंगी आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक चेक कर सकते हैं, वो Application Form फिल करके आपको देना है। एंड then आपका ये जो भी पीरियड होगा जॉब का वो 6 मंथ या फिर उस उसके ऊपर होगा, लेकिन डिपेंड होगा, लेकिन मिनिमम 6 मंथ होगा। Then आपकी जो भी सिलेक्शन होगी वो मेरिट लिस्ट के थ्रू होगी। मेरिट लिस्ट, मेरिट लिस्ट में इंक्लूड होंगे आपके मार्क्स, एक्सपीरियंस एंड इंस्टीट्यूट वगैरह वगैरह जो भी होगा वो।
अगर आप मेरिट लिस्ट में सिलेक्ट होते हो तो मैं यहाँ पे दिखा दूँगी उस मेल आईडी पर आपको चेक करना है या फिर उस ऑफिशियल साइट पे आपको चेक करना है कि आप मेरिट लिस्ट में सिलेक्ट होते हैं या नहीं। और आपकी और एक है कि आपको फिजिकली फिट होना चाहिए तभी आप सिलेक्ट हो सकते हैं। तो आपको सभी डिटेल्स Application Form में अच्छे से फिल करनी होगी। तो जिसके जैसे कि Thane में है और लोकेशन दिया है उसके लिए भी कोई फ़ी नहीं और मोस्टली ऑल फॉर्म्स के लिए कोई भी फ़ी नहीं है। जो भी आपका एड्रेस है, ईमेल आईडी उन्होंने दिया हुआ है covid19ddhsthane@gmail.com। आपका लास्ट सबमिशन होगा 19, अभी आपके पास 2-3 दिन है, आप अप्लाई कर सकते हैं अच्छे से। और उनके Official Website, अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो Official Website पर जाके देख सकते हैं। Notification and the Application Form की लिंक मैं आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वो आप वहाँ पे चेक कीजिएगा। अब हम देखते हैं Nashik में जो भी Recruitment आए है उसके लिए। Nashik में टोटल 4808 वैकेंसीज हैं। तो इसके लिए भी टोटल 13, अ, पोस्ट है एंड, अ, पोस्ट वाइज वहाँ यहाँ पे वैकेंसीज हैं। तो टोटल 4808 वैकेंसीज हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। Then same यहाँ पे उन्होंने एजुकेशन क्वालिफिकेशन पूछा हुआ है। देखिए यहाँ पे आप वो भी चेक कर सकते हैं कि किस पोस्ट के लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। सभी के लिए एज लिमिट मोस्टली सेम ही होगा। रिटायर वालों के लिए मैक्सिमम 70 है, तो रिटायर वालों भी चेक कर सकते हैं। यहाँ पे भी ईमेल आईडी उनका क्या है, देखिए ddhsnskcovid19@gmail.com। अलग अलग डिस्ट्रिक्ट के लिए अलग अलग ईमेल आईडी है, तो आप ईमेल आईडी अच्छे से प्रॉपर चेक कीजिएगा। लास्ट डेट इनकी है 20 April. Official Website, इसका भी एप्लीकेशन और Notification का लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अब हम देखते हैं Kolhapur. Kolhapur में भी है, यहाँ पे उन्होंने कुछ स्पेशली सेटिस-, अ, स्पेसिफाइड नहीं किया हुआ है कि कितने पोस्ट है कितने है, लेकिन Recruitment है तो आप देख सकते हैं कि पोस्ट है यहाँ पे, लेकिन उन्होंने कितने, अ, नंबर ऑफ दी वैकेंसीज है वो नहीं दिया हुआ है। तो आप, अ, आपको पता लग जाए, लग ही जाएगा कि आप सिलेक्ट हुए या नहीं। तो आप please merit list, merit list check कीजिएगा। तो उसके अनुसार एजुकेशन मोस्टली जिन्हें भी M B B S degree, B M S या फिर डेटा एंट्री वर्क वालों के लिए, डी फार्म, फार्मेसी वालों के लिए, तो वो सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। Then same retire वालों के लिए 70 ईयर्स एंड, अ, बाकी के लिए 18 से लेकर 38 ईयर्स तक।
इसके लिए भी कोई भी फ़ी नहीं है। इसका ईमेल आईडी है covid nineteen D D H S K O P at the rate Gmail dot com. And इसकी Official Website अलग है, Kolhapur वालों की Official Website अलग है, तो आप ये ज़रूर चेक कीजिएगा। इसका भी मैं Application Form दे दूँगी। अब हम देखते हैं नाग, Nagpur में Recruitment. तो इसके लिए टो-, Nagpur में टोटल 25 पोस्ट है। एंड I think, uh, मेरे प्रीवियस वीडियो में Nagpur में भी एक Recruitment निकला था, वहाँ पे I think अलग पोस्ट है। तो देखिए ये भी, अ, medical officer, part time medical officer, staff nurse and pharmacist, इतने लोगों के लिए वैकेंसीज है, तो आप अप्लाई कर सकते हैं, देखिए ज़रूर। Then ये क्या करना है आपको कि आपको Application Form उस, इस एड्रेस पे भेज देना है। एड्रेस क्या है देखिए, Commissioner Nagpur Municipal Corporation, Establishment Division, first floor, new administrative building, Civil Lines, Nagpur double four triple zero one. तो इस एड्रेस पर आपको Application Form फिल करके भेज देना है। इस, इसमें आपको ईमेल आईडी पे भेज देने के नहीं है, इस एड्रेस पे भेज देना अलॉन्ग विथ your documents. इसकी लास्ट डेट है 21 अप्रैल, तो आपके पास टाइम है, आप अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, अब हम देखते हैं लातूर। देखिए तो लातूर में सबसे ज़्यादा वैकेंसीज, अ, निकली हुई है, 6521 पोस्ट है, सॉरी वैकेंसीज है। एंड इसके लिए टोटल पोस्ट है यहाँ पे 13 पोस्ट है, मोस्टली सेम ही पोस्ट है सभी जगह, क्योंकि ये मेडिकल वालों के लिए अभी हम देख सकते हैं कि क्या हालत है हमारे इंडिया में। तो प्लीज़ सभी लोग जिन्होंने भी, अ, एम बी बी एस या फिर डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट नर्सिंग किया, स-, सभी लोग प्लीज़ हेल्प करने के लिए जाइए। एंड आपको भी एक एक्सपीरियंस मिलेगा गवर्नमेंट जॉब का, लेकिन प्लीज़ आप अपनी, अ, सेफ्टी ज़रूर ध्यान में रख दीजिएगा, वो बहुत इम्पोर्टेंट है। तो देखिए ये पोस्ट है वहाँ पे। Then ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन, आपको पोस्ट देखकर ही पता चलता होगा कि क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। तो इसके लिए मैं थोड़ा दि-, अ, फटाफट से कर देती हूँ। तो देखिए इसके लिए इस लातूर में क्या है कि आपको ईमेल आईडी पे भेज देना है कि ईमेल आईडी क्या है। देखिए डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पे अलग-अलग ईमेल आईडी है। लातूर के लिए है Latur covid nineteen at the rate Gmail dot com. Beed में भी है तो बीड में क्या है, Beed covid nineteen at the rate Gmail dot com. Osmanabad में क्या है, Osmanabad covid nineteen at the rate Gmail. सिर्फ डिस्ट्रिक्ट का यहाँ नाम या फिर, अ, जैसे कि नांदेड़ है तो नांदेड़ का नाम and covid nineteen at the rate Gmail dot com, इतना ही है। तो प्लीज़ लेकिन आप स्पेलिंग मिस्टेक मत कीजिएगा ईमेल आईडी में, वरना वो सेंड नहीं होगा। तो देखिए महापा-, महानगर पालिका में भी है वैकेंसीज, तो आप वहाँ पे भी चेक कर सकते हैं।
इसकी लास्ट डेट है 20 अप्रैल। तो आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है उन्होंने कि कैसे फिल करना है। तो जो भी Notification में Application Form दिया होगा उस फॉर्म को प्रिंट निकाल के आपको पूरा फिल करके एंड आपके जो भी, अ, डिटेल्स होंगे, डॉक्यूमेंट्स होंगे, उसको पीडीएफ फॉर्मेट में भेज, पीडीएफ फॉर्मेट में तैयार करके आपको उसको, अ, इस वेबसाइट में डालना है। जैसे कि जैसे M C Nanded covid nineteen at the rate mail dot com, इस ईमेल आईडी को आपको भेज देना है। देखिए एंड नेक्स्ट है भिवंडी। तो देखिए भिवंडी में भी Recruitment निकली हुई है। तो यहाँ पे सिर्फ 49 वैकेंसी, लेकिन बहुत वैकेंसीज है, लेकिन सिर्फ दो ही पोस्ट है, staff, staff nurse and ward boy. तो टोटल 49 वैकेंसीज है। एंड देखिए एजुकेशन है सिर्फ टेंथ एंड, uh, एट और टेंथ। तो देखिए इसमें क्या है कि आपको डायरेक्टली इंटरव्यू होगा 20 से लेकर 24 अप्रैल तक। इसमें क्या होगा, आपका इंटरव्यू होगा। आपको क्या करना है कि Notification चेक कीजिएगा कि क्या-क्या चाहिए। आप सभी डॉक्यूमेंट्स आपको साथ लेके और 20 से 24 को, अ, इस एड्रेस पे जाइए, मुख्य प्रशासकीय इमारत दालन क्रमांक 506 फिफ्थ फ्लोर काप आली भिवंडी। जो देखिए ये लोकेशन भिवंडी में है, तो आप यहाँ पे जाके आप अपना इंटरव्यू देख सकते हैं। ये डायरेक्ट इंटरव्यू है, तो आप, आपको जाना होगा इंटरव्यू के लिए। तो देखिए आज के लिए, आज के वीडियो के लिए इतना ही था। एंड, uh, मैं एक form Notification and Application Form का एक दिखा देती हूँ, तो आप प्लीज़ वो भी चेक कीजिएगा। तो देखिए ये रहा आपका Notification and Application Form। तो देखिए इसमें क्या है कि आपको सिर्फ किस पोस्ट के लिए कितना पेमेंट है या फिर कितनी वैकेंसीज है, अ, कास्ट वाइज कितनी वैकेंसी है, ये सब कुछ दिया होता है। तो जैसे कि मैंने पहले भी आपको वीडियो में बताया है कि यही सब है, इसीलिए आप सिर्फ चेक करेगा कि क्या आपकी कास्ट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं। तो यही सब यहाँ पे दिया हुआ है और कुछ नहीं Notification में। एंड जो भी कोई रूल्स एंड रेगुलेशन दिया हुआ है वो मोस्टली मैंने आपको सभी बता दिए हैं। तो देखिए यही सभी कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन है जो मैंने अभी बताए। मैं सिर्फ एक ही Notification का या फिर Application Form आपको बता दूंगी, बाकी सभी पोस्ट के लिए सेम ही है, क्योंकि एक ही मतलब एक ही डिपार्टमेंट का पोस्ट है। तो आप अब यहाँ से ही चेक करके आप वो भी फॉर्म फिल कर सकते हैं। तो ठीक है, हम डायरेक्टली चलते हैं Application Form की तरफ। तो देखिए ये रहा Application Form। यहाँ पे, यहाँ पे सॉरी, देखिए यहाँ पे यहाँ पे आपका फ़ोटो डालना है, यहाँ पे फ़ोटो डालना है। Then यहाँ पे आपका जो भी कोई आ, किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं वो डालना है। Then आपका नेम, फादर्स नेम, आपकी सारे डिटेल्स, बेसिक डिटेल्स यहाँ पे डालनी है। Then यहाँ पे आपका एड्रेस डालना है। देखिए यहाँ पे आपका एड्रेस डालना है। एड्रेस के बाद आपको लैंग्वेज कौन सी आती है, English, Marathi, Hindi and others. अगर आप किसी कास्ट के हो तो उसके वाइज कौन सी आपकी लैंग्वेज आती है वो। Then computer proficiency, आपको कंप्यूटर का कितना नॉलेज है वो, अगर आप आपने कोई कोर्स किया है तो वो भी डाल सकते हैं यहाँ पे। Then आपकी एकेडमिक डिटेल्स, आपकी यहाँ पे एकेडमिक डिटेल्स डालनी है। वर्क एक्सपीरियंस, कहाँ से लेके कितने समय तक, मंथ, ईयर, आपका डिपार्टमेंट कौन सा था, आपका इंस्टीट्यूट कौन सा था, डेजिग्नेशन क्या था आपका और आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या थी, वो सब यहाँ पे लिखना है। एंड then आपका टोटल एक्सपीरियंस यहाँ पे डालना है। देखिए अगर आपने कोई इंटर्नशिप किया हुआ, वर्कशॉप किया हुआ, ट्रेनिंग ली हो कहीं भी, तो ये यहाँ पे डालना है। देखिए यहाँ पे डालना है, यहाँ पे डालना है। Then आपका डिक्लेरेशन, तो सिर्फ यहाँ पे आपको साइन करना है एंड नेम एंड प्लेस डाल के आपको सबमिट करना है। तो इसकी प्रिंट निकाल के आप, आपको सभी अच्छे से फिल करना है। तो अगर आपके लिए Video helpful हो प्लीज़ मेरे channel को लाइक, शेयर एंड subscribe ज़रूर कीजिएगा एंड बहुत सारे लोगों के साथ शेयर कीजिएगा क्योंकि अभी सबको ज़रूरत है, तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी शेयर कीजिएगा। Thank you.